एपल स्टोर का इंतजार अब खत्म। मुंबई में खुल गया भारत का पहला एपल स्टोर। एपल के chief executive officer Tim Cook खुद स्टोर के उद्घाटन के समय मौजूद थे। इस दौरान उन्होंने स्टोर का उद्घाटन करने के बाद खुद ग्राहकों का स्वागत किया और उनसे बातचीत भी की। भारत में एपल का पहला स्टोर मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में खोला गया है। देखते हैं खास रिपोर्ट।
एपल के chief executive officer Tim Cook खुद स्टोर के उद्घाटन के समय मौजूद थे। इस दौरान उन्होंने स्टोर का उद्घाटन करने के बाद खुद ग्राहकों का स्वागत किया और उनसे बातचीत भी की। भारत में एप्पल का पहला स्टोर मुंबई के बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में खोला गया है। आईफोन और मैकबुक बनाने वाली दिग्गज अमेरिकी टेक कंपनी एप्पल का भारत में पहला रिटेल स्टोर खुल चुका है। रिपोर्ट के मुताबिक एप्पल का भारत में पहला रिटेल स्टोर अभी तक कंपनी के सबसे टिकाऊ स्टोरों में से एक है, जो ग्राहकों को शानदार सर्विसेज देगा। बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स माया नगरी की काफी चहल पहल वाली लोकेशन है। भारत से वित्त वर्ष 2022-23 में एप्पल का निर्यात 5 अरब अमेरिकी डॉलर को पार करने का अनुमान है। यह आंकड़ा भारत में बने फोन के कुल निर्यात का आधार है। एप्पल ने कहा है कि कंपनी भारत में 2500 लोगों को रोजगार देती है। उसने अपने ऐप इकोसिस्टम के जरिए अप्रत्यक्ष रूप से 10 लाख नौकरियां सृजित करने में मदद की है। कंपनियों ने कहा कि स्टोर में महिला कर्मचारियों की संख्या करीब आधी है। Bureau report.